Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपका जो बचा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो कि हम पढ़ रहे हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। और ये आपका है Chemistry और Bsc आपका सेकंड सेमेस्टर के लिए यहाँ पर हम इनको डिस्कस कर रहे हैं। तो आज क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करेंगे, ठीक है। इसमें हम पढ़ेंगे क्या पूछ रहा है, कह रहा है एल्फा D ग्लूकोज से बीटा D ग्लूकोज, क्या एल्फा D ग्लूकोज से बीटा D ग्लूकोज अधिक स्थायी है, स्पष्ट कीजिए क्यों, ऐसा क्यों होता है, ये आपने बताना है, ठीक है। एल्फा D ग्लूकोज से बीटा D ग्लूकोज आपका मोर स्टेबल होता है, क्यों होता है, ये आपने बताना है, ठीक है। एक्सप्लेन भाई alpha D glucose is more stable than beta D glucose. तो इनमें आपको तो जो है बताना है। चलिए हम पढ़ते हैं ये ऐसा क्यों होता है, क्यों जो है ज़्यादा स्थायी होता है आपका। कह रहा है एल्फा D ग्लूकोज से बीटा D ग्लूकोज के संरूपणों के रूप निम्न प्रकार हैं। एल्फा D ग्लूकोज को बीटा D ग्लूकोज में, ठीक है, एल्फा D ग्लूकोज से बीटा D ग्लूकोज के संरूपणों के रूप कुछ इस प्रकार हैं। किस प्रकार हैं देखो भाई, यहाँ पर दिख रहा है आपका एल्फा डी, ये है आपका एल्फा D ग्लूकोज से आपका क्या है ये, ये है आपका बीटा D ग्लूकोज। क्या है बीटा D ग्लूकोज, यहाँ पर हाइड्रोजन लगा है आपका। तो कह रहा है कि ये अधिक स्थायी है, ठीक है, एल्फा D ग्लूकोज से बीटा D ग्लूकोज आपका कैसा है, अधिक स्थायी है, कैसा है ये, मोर स्टेबल है। कारण क्या है, कारण क्या है ये हमने समझना है। तो इसमें आपको दो चीजें याद रखनी है, जो आपके हाइड्रो हाइड्रोक्सिल ग्रुप और हाइड्रोजन, एक चीज को हमने देखना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं OH यानी कि हाइड्रोक्सिल ग्रुप की। हाइड्रोक्सिल ग्रुप आपको इसमें दो पोजीशन पर लगा हुआ मिलता है, एक आपका एक्सियल पोजीशन पर होता है, दूसरा आपका इक्वेटोरियल पर पोजीशन पर होता है। एक्सियल पोजीशन और दूसरा होता है इक्वेटोरियल पोजीशन। इन्हीं दो पोजीशन पर डिपेंड करता है कि आपका जो है एल्फा D ग्लूकोज ज़्यादा स्टेबल होगा या बीटा D ग्लूकोज ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है। कौन कौन सी पोजीशन है आपकी, एक्सियल पोजीशन और आपकी कौन सी है इक्वेटोरियल पोजीशन, ठीक है, एक्सियल और इक्वेटोरियल। एक्सियल पोजीशन जो है आपकी कौन सी होती है, अक्षीय, जिसे हम कहते हैं अक्षीय स्थिति। एक्सियल को होता है आपका अक्षीय, और जो आपका इक्वेटोरियल होता है वो क्या होता है, निरक्षीय, ठीक है, क्या होता है, निरक्षीय, ठीक। तो इक्वेटो एक्सियल की अगर हम बात करें तो एक्सियल में होता क्या है, मान लो ये हमने कुछ इस तरह से बना दिया, ठीक है, चेयर फॉर्म।
ये आपका बना हुआ है चेयर फॉर्म। इसमें आपका क्या लगा हुआ है, मान लो ये हाइड्रोजन लगा हुआ है आपका, दोबारा ये हाइड्रोजन एंड ये हाइड्रोजन, OH की बात कर लो, ये OH लगा हुआ है, फिर आपका नीचे OH आ जाएगा, फिर आपका ऊपर आ जाएगा, फिर आपका नीचे आ जाएगा, फिर यहाँ पर आपका ऊपर आ जाएगा, फिर यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो आपका alternate, alternative hydrogen hydroxyl group लगा हुआ है, ठीक है, एक ऊपर दूसरा नीचे, फिर ऊपर फिर नीचे, ठीक है। तो ये अल्टरने-, अल्टरनेशन आपका हाइड्रोक्सिल और हाइड्रोजन, ठीक है, कोई भी लगा हो तो इस पोजीशन को हम कहते हैं एक्सियल पोजीशन। क्या कहते हैं? एक्सियल पोजीशन कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? एक्सियल पोजीशन, बिल्कुल ऊपर और नीचे, ठीक है। एक ऊपर होगा, उसी का दूसरा क्या होगा, अगल बगल वाले कार्बन पे नीचे होगा, ठीक है, अप एंड डाउन, ठीक है। ये अल्टरनेट क्रम में आपके चलते हैं, तो इस पोजीशन को हम कहते हैं एक्सियल पोजीशन, ठीक है। क्या? एक्सियल पोजीशन। और जब ये पोजीशन आपकी कुछ इस तरह से रहे, मान लो ये आपका क्या है, हमने, ओ सॉरी, <clears throat> अब हमने कुछ इस तरह से ले लिया, ठीक है। इस वाले कार्बन पे जो हमने लगा दिया है आपका OH और एक लगा है हाइड्रोजन, दूसरे पे भी आपका कुछ इस तरह से लगा होगा OH और हाइड्रोजन। तो इसमें क्या होगा, जो आपके हाइड्रोक्सिल ग्रुप और हाइड्रोजन होंगे वो कुछ इस तरह से लगे होंगे, ठीक है, यानी कि बिल्कुल आपके ना जस्ट ऊपर होंगे और ना ही नीचे होंगे। तो किस तरह से लगे होंगे, कुछ इस तरह से, ठीक है, यानी कि इस तरह से वो लगे होंगे। तो इस पोजीशन को हम कहते हैं इक्वेटोरियल। क्या कहते हैं? इक्वेटोरियल। तो बस इन्हीं दो पोजीशन पर जो है इनका स्टेबलाइजेशन डिपेंड करता है, ठीक है। तो हम जानते हैं इसमें क्या लिखा है, ये क्या कह रहे हैं, देखो कह रहा है इनके अवलोकन से यह ज्ञात होता है कि बीटा डी ग्लूकोज में समस्त OH, जितने भी आपके हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगे हुए हैं किसमें, बीटा डी ग्लूकोज में, ठीक है, समस्त OH तथा दूसरा क्या है, कह रहा है CH2OH समूह निरक्षीय होते हैं। कैसे होते हैं? इक्वेटोरियल होते हैं, ठीक है। सभी आपके हाइड्रोक्सिल ग्रुप और आपका एक CH2OH लगा हुआ था, ये सभी कैसे होते हैं आपके, इक्वेटोरियल होते हैं। किसमें? आपके बीटा डी ग्लूकोज में, ठीक है। अभी देखा था कि इक्वेटोरियल क्या होता है और एक्सियल क्या होता है, तो इक्वेटोरियल होते हैं आपके बीटा डी ग्लूकोज में, इसलिए इन समूहों में प्रतिकर्षण रिपल्सन सबसे कम होता है। कैसा होगा? प्रतिकर्षण सबसे कम होगा भाई, इस तरह से लगे होते हैं कार्बन से कुछ इस तरह से, ठीक है, OH और आपका H, ठीक है। नेक्स्ट कार्बन से भी इसी तरह से लगे होंगे OH और आपका H। तो इनमें क्या होगा, रिपल्सन कैसा होगा, बहुत कम होगा, ठीक है, क्योंकि इनमें क्या होता है, जो आपका हाइड्रोक्सिल ग्रुप होते हैं सभी।
और एक आपका सी एच टू ओ एच होता है तो ऊपर कार्बन पर लगा रहता है। ये सभी कैसे होते हैं, इक्वेटोरियल पोजीशन पर प्रेजेंट रहते हैं, इसलिए इनमें क्या होता है, प्रतिकर्षण सबसे यानी कि बहुत कम होता है। कह रहा है जबकि एल्फा डी ग्लूकोज में एक ओ एच समूह अक्षीय होता है, कैसा होता है, एक हाइड्रोक्सिल समूह आपका इसमें कैसा होता है, एक्सियल होता है, कैसा होता है, एक्सियल होता है, ठीक है। कह रहा है जिसके कारण यह अन्य समूहों के साथ प्रतिकर्षण प्रभाव उत्पन्न करता है। एक्सियल पोजीशन पर होने के कारण OH क्या करता है, अन्य जो आपके OH ग्रुप लगे हुए हैं उनसे अधिक अधिक जो है प्रतिकर्षण प्रभाव उत्पन्न करता है या दिखाता है, ठीक है। मोर रिपल्सन वहां पर जनरेट होता है। कह रहा है इसका परिणाम यह होता है कि यह कम स्थायी होता है। कैसा होता है भाई, जब ज्यादा रिपल्सन होगा तो और जो अड़ोस पड़ोस में जो आपके एटम्स ग्रुप और एटम्स लगे हुए हैं वो क्या होंगे, अनस्टेबल हो जाएंगे, ठीक है। ये क्या करेगा, इनमें फोर्स ऑफ रिपल्सन लगाएगा, ठीक है, और ये कैसे हो जाएंगे आपके, अनस्टेबल हो जाएंगे। तो यही कारण है कि जो आपका एल्फा डी ग्लूकोज होता है वो कैसा हो जाता है आपका, कम स्थायी हो जाता है। जबकि बीटा डी ग्लूकोज में समस्त समस्त समूह कहाँ होते हैं आपके, इक्वेटोरियल पर होते हैं, निरक्षीय पोजीशन पर होते हैं, ठीक है, जिनसे समूहों के मध्य प्रतिकर्षण निम्नतम होता है। समूहों के बीच में जो आपके OH ग्रुप लगे हुए हैं उनके बीच में रिपल्सन कैसा होगा, बहुत कम होगा। अतः beta D glucose alpha D glucose की तुलना में अधिक स्थायी होता है, ठीक है। तो बीटा डी ग्लूकोज आपका कैसा हो गया, मोर स्टेबल हो गया, किसकी तुलना में, एल्फा डी ग्लूकोज की तुलना में, ठीक है। ये कैसा हो गया आपका, मोर स्टेबल, ठीक है। स्टेबिलिटी का ऑर्डर आ जाएगा आपका कुछ इस तरह से, alpha D glucose is less stable than आपका बीटा डी ग्लूकोज, ठीक है। कारण क्या है, इनका जो OH ग्रुप है वो आपका कहाँ है, एक का इक्वेटोरियल पर है, दूसरे का कहाँ है, एक्सियल पर है, ठीक है। इक्वेटोरियल पर होने के कारण आपका जो बीटा डी ग्लूकोज है ये अन्य परमाणु या ग्रुप के साथ में रिपल्सन का रिपल्सन कम प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो यही कारण है, इसमें क्या हो जाता है आपका, ये कम आपका स्टेबल होता है, ये आपका अधिक स्टेबल हो जाता है, ठीक है। तो ये तो था आपका आज का एल्फा डी ग्लूकोज से बीटा डी ग्लूकोज आपका अधिक स्थायी है, ठीक है। कारण जाना था क्या होता है, क्यों होता है। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and share the video. और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है।